नमस्कार, मैं हूँ Amish Devgan. सबसे पहले मैं आपको इस वक्त की बड़ी खबर दे दूँ। पूरे दिन के विवाद के बाद कांग्रेस ने तय कर लिया है कि Sonia Gandhi अगले 1 साल तक की कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष बनी रहेंगी। Sonia Gandhi के अंतरिम अध्यक्ष बने रहने को लेकर CWC में रजामंदी भी हो गई है। यानी कांग्रेस के 23 दिग्गजों ने जो चिट्ठी लिखी थी उसे एक तरह से दरकिनार यानी खारिज कर दिया है। लेकिन आज दिन भर कांग्रेस के भीतर और बाहर जो ड्रामा हुआ, सियासी ड्रामा हुआ, वो बड़ा दिलचस्प है, क्योंकि वर्किंग कमेटी की बैठक शुरू होते ही खबर आई कि राहुल गाँधी 29 लोगों पर जमकर बरसे हैं जिन्होंने Sonia Gandhi को चिट्ठी लिखकर कहा था कि पार्टी को अब एक जमीनी स्तर पर सक्रिय अध्यक्ष की आवश्यकता है, साथ ही संगठन से ऊपर से लेकर नीचे तक बदलाव की भी आवश्यकता है। सूत्रों के हवाले से कहा गया कि राहुल गाँधी ने कहा कि ये लोग BJP से मिले हुए हैं, जिसके बाद गुलाम नबी आजाद और कपिल सिब्बल ने अपनी ही पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। हालाँकि इसके बाद सुरजेवाला मैदान में उतर आए, कहा कि राहुल गाँधी ने ऐसा कुछ नहीं कहा है, जिसके बाद मामला ठंडा हुआ या फिर उसको कवर फायर देने की कोशिश हुई। सिब्बल और गुलाम नबी आजाद ने अपने तेवर ढीले कर लिए, लेकिन बड़ा सवाल यह है, क्या कांग्रेस गाँधी परिवार से बाहर का अध्यक्ष सोचने की स्थिति में नहीं है और क्या बिना आग के इतना धुआँ फैल गया है? इस पर होगी आज देश की सबसे बड़ी बहस, क्योंकि हम इस कार्यक्रम को नाम दे रहे हैं बग़ावत, और इसके पुख्ता सबूत आज मैं Aar Paar में पेश करूँगा कि बग़ावत का संदर्भ क्या है, क्योंकि congress party में यकीन मानिए भूचाल है। मैं आपको बहुत साफ गोई से बोल रहा हूँ, congress party में भीतर का भूचाल है जो आज CWC की बैठक में हमें देखने को मिला।
समय भी क्या खेल दिखाता है। 2004 में सेंट्रल हॉल की इन तस्वीरों को देखिए। Sonia Gandhi ने कहा कि वो पीएम नहीं बनेंगी तो तूफान मच गया। नेता हाथ पांव जोड़ने लगे कि सोनिया जी अपना फैसला बदल लीजिए।
कि मैं विनम्रता के साथ ये पद स्वीकार करने से मना कर दूं।
कई कांग्रेसी नेता तो फफक फफक कर रोने लगे। पीएम पद का त्याग कर सोनिया अपने घर 10 जनपद पहुँची तो समर्थक वहाँ भी पहुँच गए। खुद को अनाथ बताते हुए कई लोग छाती पीटने लगे। कांग्रेस के पूर्व सांसद गंगा चरण राजपूत तो अपनी कनपट्टी पर पिस्तौल लगाकर खुदकुशी की धमकी देने लगे। अब जरा आज के युग में आइए। गुलाम नबी आजाद, आनंद शर्मा, कपिल सिब्बल, मनीष तिवारी, शशि थरूर, जितिन प्रसाद, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, वीरप्पा मोइली समेत 23 दिग्गज कांग्रेसी नेता Sonia Gandhi को चिट्ठी लिखते हैं और कहते हैं, कि एक पूर्णकालिक और जमीनी स्तर पर सक्रिय नेता अध्यक्ष बने, संगठन में ऊपर से लेकर नीचे तक बदलाव किया जाए। इस विवाद के रायते को समेटने के लिए CWC की बैठक हुई तो रायता और फैल गया। पहले कथित तौर पर सूत्रों के हवाले से खबर आई कि राहुल गांधी ने CWC की बैठक में कहा है कि जब पार्टी राजस्थान और मध्य प्रदेश में विरोधी ताकतों से लड़ रही थी और Sonia Gandhi अस्वस्थ थी तो उस समय ऐसा पत्र क्यों लिखा गया? पत्र लिखने वाले नेता बीजेपी के साथ साठगांठ कर रहे हैं। इसके बाद तो तूफान खड़ा हो गया। कपिल सिब्बल ने कहा, पिछले 30 साल में मैंने कभी बीजेपी के पक्ष में बयानबाजी नहीं की, फिर भी मुझ पर मिली भगत का आरोप लगाया जा रहा है। गुलाम नबी आजाद ने कहा, अगर आरोप सच साबित होता है तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। इसी बीच मैदान में ओवैसी कूद गए। गुलाम नबी साहब मुझ पर यही आरोप लगाते थे, अब आप पर भी यही आरोप लगा है। 45 साल की गुलामी सिर्फ इसलिए। हालांकि फिर मामला संभालने की कोशिश हुई। रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि राहुल गांधी ने बीजेपी से मिली भगत का कोई बयान नहीं दिया है। इसके चंद मिनटों बाद ही कपिल सिब्बल ने नाराजगी वाला पुराना ट्वीट डिलीट किया और नए ट्वीट में लिखा, राहुल गांधी से मेरी बात हुई, उन्होंने ऐसे किसी बयान से इनकार किया है, इसीलिए मैं पुराना ट्वीट वापस लेता हूं। थोड़ी देर बाद ही गुलाम नबी आजाद का ट्वीट भी आ गया, जिसमें उन्होंने कहा, राहुल गांधी ने ऐसा कभी नहीं कहा कि चिट्ठी बीजेपी के साथ मिलकर लिखी गई है, ना CWC के भीतर ऐसा कोई बयान दिया गया और ना बाहर। अब सवाल यह है कि बिना आग के इतना धुआं कहां से निकल गया? तो आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
और बगावत क्यों है? कांग्रेस में द ग्रेट फैमिली ड्रामा का विश्लेषण सुनिए। आज सुबह परिवार वर्सेस पार्टी की जंग का ट्रेलर दिखा। तेईस दिग्गजों ने कांग्रेस के नेतृत्व में बदलाव की मांग उठाई, जिसे दरकिनार कर दिया गया। सूत्रों ने दावा किया कि राहुल ने इन तेईस लोगों के खिलाफ खड़े हो गए और कहा यह बीजेपी के एजेंट बन गए हैं। सिब्बल और गुलाम नबी आजाद ने भी खुलकर बागी तेवर दिखाया। शाम होते होते खबर आई कि Sonia Gandhi अब अध्यक्ष बनी रहेंगी। क्या कांग्रेस में गांधी परिवार से बाहर की आवाज मायने नहीं रखती? क्या अध्यक्ष पद सिर्फ गांधी परिवार के लिए आरक्षित है? लेकिन बगावत क्यों है? राहुल गांधी भावुक होते हैं, अहमद पटेल आनंद शर्मा को कहते हैं, अंबिका सोनी कहती है कि गुलाम नबी आजाद को कि आप मुख्यमंत्री ही Sonia Gandhi की कृपा दृष्टि के बाद बने हैं, तो आप Sonia Gandhi पर सवाल कैसे उठा सकते हैं?
जो जो कांग्रेस पार्टी को जीवंत पार्टी कहते थे, कांग्रेस जे, क्योंकि कई नेताओं ने, प्रवक्ताओं ने हमारी डिबेट में बोला कांग्रेस एक जीवंत पार्टी है, जब सचिन पायलट वाला एपिसोड था, तो ये कांग्रेस जीवंत पार्टी में अगर तेईस लोगों की चिट्ठी आ गई तो क्या उनकी पॉलिटिकल लिंचिंग शुरू हो जाएगी? मेरे साथ बात करने के लिए आज ज्यादा दिग्गज मेहमान हैं। मेरे साथ डॉक्टर संबित पात्रा हैं जो कि बीजेपी के प्रवक्ता हैं, आचार्य प्रमोद कृष्णम हैं, कांग्रेस के स्टार प्रचारक रहे लेकिन कांग्रेस में भीष्म पितामह की तरह है। स्थिति देखते हुए भी कुछ बोल पाएंगे नहीं बोल पाएंगे ये आज पता लगेगा। अशोक वानखड़े हैं, उनका भी अभिनंदन है, जाने माने पत्रकार हैं, कई दशकों से पत्रकारिता कर रहे हैं। अशोक जी, मैं आज 40 सेकंड से पहला बयान आप ही का लेता हूं। राहुल गांधी भावुक हुए, राहुल गांधी ने बोला मैं बेटा हूं, सोनिया गांधी अध्यक्ष बनी रहेंगी अगले एक साल तक, और उन 23 लोगों को अब पॉलिटिकली लिंच किया जा रहा है। अंबिका सोनी कह रही है कि गुलाम नबी आजाद तुम सोनिया गांधी की कृपा दृष्टि से बने सीएम, और आनंद शर्मा को अहमद पटेल ने आईना दिखाया है।
देखिए अमीश जी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी में जैसा विद्रोह होता है तो उसका लिंचिंग होता है। ये सिर्फ कांग्रेस तक सीमित नहीं है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो वहां विरोध के सुर नहीं चलते। यहाँ तमाम बाकी भी जो रिप्रेजेंटेटिव बैठे हैं उनके भी पॉलिटिकल पार्टीज में विरोध के सुर आए हैं, दबा दिए जाते हैं, तभी पॉलिटिकल पार्टी चलती है। यदि विरोध के सुर के हिसाब से चली तो कोई पॉलिटिकल पार्टी चल नहीं पाती।
जी
ये पार्टी इसीलिए अभी तक ये हश्र इसलिए इसलिए है कांग्रेस का कि कांग्रेस में ये तमाम जो तेईस लोग थे, जो चेंबर पॉलिटिशियन थे, जिनका जमीन का कोई आधार नहीं था, सालों सत्ता भोगे, वो रिटायर्ड होने को तैयार ही नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का उदय इसलिए हुआ है कि उन्होंने मार्गदर्शन मंडल में भेज दिया।
नहीं, पर इसमें तेईस में मिलिंद देवड़ा भी है जो बड़े यंग हैं, इसमें मनीष तिवारी भी है।
नहीं नहीं, वो एग्जैक्टली मैं बता, नहीं नहीं, मनीष तिवारी, मिलिंद देवरा, आनंद शर्मा, मैंने नहीं नहीं पढ़ी, नाम भी पढ़े, आप, आप उस पर ना जाइए, आप एकदम कटाक्ष मत करिए, चढ़ मत बैठिए, आप सुन भी लीजिए।
इन तेईस में तो कई युवा भी हैं, आपने चिट्ठी पढ़ी नहीं पढ़ी?
ये जो नए लोग हैं इनका भी वजूद नहीं है, ये पैराट्रूपर्स है अपने, कहीं ना कहीं ये कांग्रेस के भरोसे आए हैं, इनका कौन सा जमीन का है। और ये कल पार्टी में जाए ना, ये अलग पार्टी बनाए, इतना इंतजार क्यों करना, अलग कांग्रेस स्थापन करो, जाइए आप। अर्जुन सिंह में ताकत थी, नरेंद्र, नारायण दत्त तिवारी में ताकत थी, उन्होंने करी, शरद पवार में ताकत थी कि ममता बनर्जी में ताकत थी कि ये यहां पढ़ के क्यों आप कर रहे हो।
ठीक है,
दूसरी बात, आपको पार्टी ने कितना दिया, कितना दिया? आप ये बार बार आरोप लगा रहे हैं, और ये आरोप कब लगाया आपने? मध्य प्रदेश सरकार गई तब आरोप नहीं लगाया, जब राजस्थान की सरकार बची तब आपको लगा कि हमारा तो वजूद ही खत्म हो गया। यदि ये पार्टी का विद्रोह बिना हमें पूछे ही यदि शमन होता है, इसका मतलब हम इरिलेवेंट हो जाएंगे, हमारी दुकानें बंद हो जाएगी, तो फिर ये विद्रोह उठाया है। और विद्रोह का क्या होगा? जो आप बता रहे हैं वो भी मीडिया की खबर के भरोसे ही बता रहे हैं। राहुल गांधी ने कहा, बीजेपी का नाम नहीं लिया, राहुल गांधी ने कहा कि ऐसे पत्रों से और ऐसे पब्लिक स्टंट से विपक्ष मजबूत, जो हमारे विरोधी है वो मजबूत होते हैं, कहीं ना कहीं पार्टी की किरकिरी होती है। इस बात में CWC की बाहर खबरें आई, जैसे कि आप टेलीविजन चैनल सब जानते हैं, ब्रेकिंग खबर के लिए तो तड़ा के बैठे रहते हैं, और ताड़ का ता, तिल का ताड़ बनाना तो सबको आता है, टीआरपी चाहिए होती है, फटाफट हो गया।
ना ना, देखिए,
राहुल गांधी ने कहा कि मैंने तो ऐसा कभी कहा ही नहीं।
ओके, अब ओके, ओके, जी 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 जी, आपने अपनी बात को रख लिया, आपने अपनी बात को रख लिया।
जो 23 लोगों ने पत्र लिखा उसमें से कई लोग तो ये भी बोलने वाले हैं कि हमने पत्र ही नहीं लिखा।
संबित पात्रा, मैं आपके पास आता हूं। तिल का ताड़ बन रहा है और कहानी को ट्विस्ट किया जा रहा है। इतनी बड़ी समस्या है नहीं कांग्रेस के अंदर, लेकिन आज सुबह से राहुल गांधी भी भावुक हो रहे हैं, सोनिया गांधी जी भी आहत हो रही है।
देखिए अमीश भाई, ये बहुत नाइंसाफ़ी है, बहुत नाइंसाफ़ी है। ये कांग्रेस नॉन वर्किंग कमेटी जो है ये कोई काम नहीं करती है। बताइए, कल से कांग्रेस नॉन वर्किंग कमेटी की मीटिंग होगी, मीटिंग होगी, मीटिंग होगी। सुबह से हम बैठे हुए हैं मीटिंग के आस में। मीटिंग में देखिए, मिठाई का डब्बा, मिठाई का डब्बा तक मंगा के रखा था मैंने कि शाम तक राहुल गांधी की घोषणा होगी, राहुल गांधी अध्यक्ष बन गए हैं, मैं मिठाई बांटूंगा, सारे कैमरा पर्सन आएंगे, सबको मिठाई दूंगा। आप बताइए, अब, अब आचार्य जी इसका रियम्बर्समेंट करना पड़ेगा। राहुल गांधी का अनाउंसमेंट काजू कतली है इसके अंदर, राहुल गांधी अध्यक्ष बनते मैं काजू कतली बांटता। अब आपने कुछ, ये नॉन वर्किंग कमेटी है, कुछ काम नहीं करती है, छह सालों से यही कर रही है। मीटिंग, कौन अध्यक्ष बनेगा, मीटिंग ईटिंग, और उसके बाद कुछ नहीं। देखिए दूसरी बात है, छोटा सा कविता है कांग्रेस को लेकर, मैं सुना देता हूं। राहुल राहु हो गया, राहुल राहु हो गया, केतु बना परिवार, बेटे का हो संगठन, बेटे की सरकार, पार्टी चौपट हो गई, बचा नहीं आधार, बेटा ही काबिल यहां, शेष सभी लाचार। सिब्बल सिब्बल सिंपल हो गया, डांट पड़ी ना, ट्वीट ट्वीट वापस ले लिया। सिब्बल सिंपल हो गया, गुलाम नबी पर वार, देखो सुनो चुप रहो, आदेश करे परिवार, सच बोलने की सजा, सच बोलने की सजा, गर्दन पर तलवार, हाँ जी हाँ जी हाँ जी करो, वरना तुम गद्दार। ये स्टोरी है कुल मिला के आज के जो कांग्रेस नॉन वर्किंग कमेटी की। और दूसरी बात अंत में कहना चाहूंगा अमीश भाई, आज congress party में ये दशा है, चक्रवात आया है। चक्रवात का अर्थ होता है साइक्लोन। आज ये सारे कांग्रेसी जो हैं ये सारे रिया बने हुए हैं, रिया सारे संदेह के घेरे में हैं। बहुत बड़ा चक्रवात आया हुआ है और सारे रिया बने हुए हैं। सबको लग रहा है कि यही हत्या करना चाहता है। congress party की हत्या कपिल सिब्बल करना चाहते हैं, नहीं मनीष तिवारी हत्या करना चाहते हैं, अरे गुलाम नबी आजाद असली हत्यारा है। ये सारे रिया बने हुए हैं। ये हमारी क्या गलती है, हम तो दीर्घायु, हम तो दूर से दर्शक निगाह से देख रहे हैं।
कुमारी शैलजा, कुमारी शैलजा ने बोला कि जिन्होंने सत्ता का सुख भोगा वो आज सवाल उठा रहे हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णम, कहानी क्या है? अगर सोनिया गांधी को ही दोबारा अंतरिम अध्यक्ष बनाना था तो सुबह से शाम तक CWC की बैठक हुई क्यों थी? चिट्ठी लिखी क्यों गई थी?
देखिए अमित जी, एक तो तेईस लोगों ने जो चिट्ठी लिखी है वो बहुत ही वरिष्ठ हैं और कांग्रेस के अहम सदस्य हैं, चाहे उसमें कपिल सिब्बल हो, आनंद शर्मा हो, गुलाम नबी आज़ाद हो, मनीष तिवारी हो या और भी कई लोग हैं। गुलाम नबी आज़ाद अभी भी राज्यसभा में लीडर हैं और आनंद शर्मा उपनेता हैं। ये पार्टी का इंटरनल डेमोक्रेटिक सिस्टम है और वो आज़ादी है। मैं अभी भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता से आज उलझना नहीं चाहता हूं क्योंकि उनसे मुझे अब डर लगने लगा है उलझते हुए।
अभी तो आप खुद ही उलझे हुए हैं, मैं समझ सकता हूं।
दूसरा मैं ये कहना चाहता हूं कि बीजेपी के अंदर तो किसी की इतनी हिम्मत भी नहीं है कि छह साल की सरकार के किसी निर्णय पर समीक्षा भी कर दे।
आपका भी हार्ट कमजोर है क्या?
कम से कम कांग्रेस में इतना डेमोक्रेटिक अधिकार तो है कि तेईस लोग, वरिष्ठ लोग चिट्ठी लिखते हैं और कांग्रेस नेतृत्व से मुद्दों की बात करते हैं। दूसरी बात अब मैं कहना चाहता हूं कि जो ये बात उठ रही है, अभी वानखेड़े जी ने कहा, वानखेड़े जी का मैं बहुत सम्मान करता हूं और कांग्रेस को बड़ा नजदीक से उन्होंने देखा है। मनीष तिवारी जमीन से आए हुए व्यक्ति हैं, मनीष तिवारी लोकसभा जीते हैं, मनीष तिवारी के पिताजी का असैसिनेशन हुआ था, हत्या हुई थी चंडीगढ़ में आतंकवादियों के द्वारा, और मनीष तिवारी एनएसयूआई के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे, यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, तो जमीनी नेता ही उनको कहा जाए। गुलाम नबी आजाद इंदिरा जी के समय से सब संगठनों से होते हुए आए हैं, तो ये कहना कि इनकी औकात नहीं है और ये से चिट्ठी चिट्ठी लिखना कोई गलत थोड़ी है, डेमोक्रेटिक सिस्टम है। तो क्या वो तेईस लोगों का अगर पत्र है और उन्होंने मुद्दे उठाए हैं
तो अच्छा, आचार्य जी माफ करिए मैं बीच में टोक रहा हूं, तो इनकी पॉलिटिकल लिंचिंग तो आपकी पार्टी कर रही है ना।
तो गलत नहीं है।
कुमारी शैलजा कह रही है कि जिन्होंने सत्ता सुख भोगा वही चिट्ठी लिख रहे हैं।
किसकी?
अहमद पटेल कह रहे हैं कि आनंद शर्मा ने ड्राफ्टिंग करी होगी, आप तो ड्राफ्टिंग के एक्सपर्ट है, पढ़ी नहीं थी चिट्ठी आपने।
देखिए
और गुलाम नबी आजाद को अंबिका सोनी कह रही है कि तुम सीएम बने सोनिया गांधी की कृपा से, तुम्हारी हिम्मत हो गई चिट्ठी लिखने की।
देखिए सवाल देखिए, पहली बात Amish Devgan जी, नेहरू गांधी परिवार ने इस देश के लिए भी बलिदान दिया है, नंबर एक। इंदिरा गांधी की शहादत हुई, राजीव गांधी की शहादत हुई, इस परिवार का एक अहम स्थान है, इसमें कोई हिचक नहीं है मुझे कहने में। दूसरी बात, नेहरू गांधी खानदान खुद नहीं गया था कि साहब हमें जब राजीव गांधी का असैसिनेशन हुआ, उसके बाद नरसिम्हा राव प्राइम मिनिस्टर बने, उसके बाद सोनिया जी नहीं गई थी किसी कार्यकर्ता के पास कि मुझे अध्यक्ष बनाओ, पूरी कांग्रेस गई थी कि साहब आपको अध्यक्ष बनाया जाता। ठीक है, थर्ड पॉइंट ये कि जब उन्नीस का चुनाव हारे तो राहुल गांधी ने खुद कहा कि मैं अध्यक्ष नहीं बनूंगा और ना ही मेरे परिवार का बनेगा। तो इसमें राहुल गांधी का दोष नहीं है, अगर दोष है तो वर्किंग कमेटी का दोष है।
अच्छा, अगर अगर सब कुछ, अरे आचार्य जी मैं आप आपसे सवाल पूछता हूं, आपसे बेहतर कौन होगा बताने के लिए। अगर सब कुछ सही है तो राहुल गांधी भावुक क्यों हुए, सोनिया गांधी नाराज क्यों है? सब कुछ सही है तो
नहीं, अगर राहुल गांधी गुस्सा अगर राहुल गांधी गुस्सा करते हैं तो प्रॉब्लम आपको है, भावुक हो गए तो प्रॉब्लम है। अरे कांग्रेस एक परिवार है। राहुल जी ने अगर ये देखो, बड़ी साफ गोई से बात करा जाए, साफ दिल से, राहुल गांधी ने कहा मैं अध्यक्ष नहीं बनूंगा, राहुल गांधी ने कहा मेरे परिवार का भी अध्यक्ष नहीं होगा, तो ये वर्किंग कमेटी की जिम्मेदारी थी। मैं बड़ी स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं कि उसी समय एक साल पहले नया अध्यक्ष दे दिया जाता, उसके बाद एक साल तक सोनिया जी इंटरियम अध्यक्ष बनी।
तो आज भी तो नहीं।
अब देखिए
आचा, आचा, आचार्य जी तो साल भर हो गया इस पूरी कहानी को, अगले अगले एक साल की और बानगी लिख दी गई कि अब सोनिया जी अंतरिम अध्यक्ष बनी रहेगी। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा आपका निशाना किस पर है।
नहीं, क्या राहुल, नहीं नहीं, आप राहुल <clears throat> नहीं, मेरा निशाना नहीं है, मैं मैं सच्चाई बयां कर रहा हूं, हकीकत की बात कर रहा हूं।
ना ना अच्छा आचार्य जी, तेईस लोगों ने हिम्मत जुटाई, उनका हाल क्या हो रहा है?
राहुल गांधी अगर चाहते तो एक, नहीं नहीं
वो तेईस लोगों को क्या हाल हो रहा है?
नहीं, क्या हाल हो रहा उनका?
क्या हाल हो रहा है?
Amish Devgan जी, वो कौन नहीं, बिल्कुल उनका हाल खराब नहीं हो रहा है।
आपको क्या लग रहा है कि हम खुद खबर को बना रहे हैं और खुद दिखा रहे हैं?
नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं कह रहा, मैं
अंबिका सोनी बिफर गई है गुलाम नबी आजाद पर। अहमद पटेल ने लताड़ा है आनंद शर्मा को।
नहीं, ऐसा मेरी बात तो सुनिए।
कपिल सिब्बल ने खुद अपना ट्वीट वापस ले लिया है। अभी भी आप समझना नहीं चाह रहे तो भरी दोपहरी में आप आंखें बंद करके बैठे रहिए।
क्या 23 लोगों ने जो चिट्ठी लिखी, अगर Amish Devgan, अगर 23 लोगों ने चिट्ठी लिखी, किसी के खिलाफ कार्रवाई होती तब आपका सवाल जायज था।
तो अंबिका सोनी ने बोला इन पर कार्रवाई होनी चाहिए, बड़ी कठोर कार्रवाई।
किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई है। कांग्रेस नेतृत्व ने कौन, ये पार्टी का हमारा इनर डेमोक्रेटिक सिस्टम है कि एक दूसरे पर कार्रवाई की बात करता, लेकिन हुई तो नहीं। अगर 23 में से एक के खिलाफ भी कार्रवाई हो जाए तब मैं मानूंगा कि कांग्रेस नेतृत्व जो है वो डिक्टेटर हो गया है, वो तानाशाह हो गया है। भाई 23 लोगों ने सुझाव दिया, Congress party will decide, Congress working committee will decide.
नहीं, what is Congress party ना?
लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि राहुल गांधी, राहुल गांधी
ना ना, what is Congress party? Gandhi परिवार is equal to Congress party.
नहीं, गांधी परिवार का कांग्रेस में सबसे अधिक सम्मान है, मैं इसको स्वीकार करता हूं। और क्यों ना हो, नेहरू गांधी खानदान ने कांग्रेस को संकट से उबारा है, क्यों क्यों ना हो सम्मान।
Okay, okay. संबित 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 संबित,
लेकिन राहुल गांधी का दोष देखिए, मेरे 10 सेकंड दीजिए, राहुल गांधी का उतना दोष नहीं है।
हाँ दस सेकंड ले लीजिए।
अगर दोष है, अगर दोष है तो Congress Working Committee के उन तमाम नेताओं का है जो राहुल गांधी की इमेज को खराब करना चाहते हैं, डे बाई डे, डे बाई डे खराब करना चाहते हैं।
तो राहुल गांधी दोष संबित पात्रा और और BJP पे क्यों डाल रहे हैं?
ये कांग्रेस,
तो राहुल गांधी पूरा का पूरा दोष बीजेपी पर और संबित पात्रा पे क्यों डाल रहे हैं?
राहुल
संबित पात्रा,
नहीं, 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 राहुल, राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद नया अध्यक्ष कांग्रेस को मिलता है, इसकी जिम्मेदारी किसकी थी?
मैं उत्तर देता हूं,
कांग्रेस वर्किंग कमेटी की जिम्मेदारी थी।
अरे ये तो मिठाई का डब्बा लेके बैठे थे।
Congress Working Committee ने अपनी जिम्मेदारी का, अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन क्यों नहीं किया भाई?
बीजेपी तो चाहती है राहुल गांधी अध्यक्ष दोबारा बन जाए। ठीक है, आपने अशोक जी पर भी सवाल खड़ा करें, मैं अशोक जी से भी जवाब लूंगा।
अरे, अरे ये तो ढोल बजाएं।
क्या आचार्य जी आपने अशोक जी पर भी टिप्पणी करी, मैं उनसे भी जवाब लूंगा, लेकिन पहले संबित।
मैं उत्तर दे देता हूं। देखिए, <laughs> मुझे तो वो फिल्मी डायलॉग आज थोड़ा सा मैं मजे मजे में डिबेट करूंगा, आप अन्यथा मत लीजिएगा। मैं नहीं चाहता हूं कि आचार्य जी के हृदय में पीड़ा हो, इसलिए मैं आराम आराम से और मजे से करूंगा ताकि वो भी आनंद ले सके। मुझे वो शोले पिक्चर का डायलॉग आ गया, याद आ गया। असरानी था ना, ऐसे मूछे रख के, आधे उधर जाओ आधे इधर जाओ और जो बाकी बचे हैं वो मेरे पीछे आओ, आधे Sonia Gandhi के पीछे जाओ, आधे राहुल गांधी के पीछे जाओ और जो बचे हैं वो कांग्रेस के पीछे आओ। कहां है? कुल मिला के तो कांग्रेस आधी रह गई है, उसमें भी आधे इधर जाओ आधे उधर जाओ और पीछे से आओ, कहां से हो पाएगा बताइए। आचार्य जी हृदय में पीड़ा तो नहीं हो रही है ना? आप घबरा रहे थे ना, इसलिए मैं मजे मजे में करूंगा।
दूसरी बात है, देखिए ये बोल रहे थे इनर डेमोक्रेसी, मैं तो ईश्वर से प्रार्थना कर रहा हूं, मिठाई का डब्बा लेके बैठा हूं, और भगवान हे कृष्ण इनको और ज्यादा डेमोक्रेसी दीजिए। अगर यही इनर डेमोक्रेसी है, ये लड़ना झगड़ना तू तू मैं मैं करना, मैं हे हे मुरलीधर मैं तुमसे प्रार्थना करके कहता हूं, मैं तुम्हारे को लड्डू चढ़ाऊंगा, तुम्हारे ऊपर मैं दुग्ध स्नान करूंगा, और ज्यादा इनको इंटरनल डेमोक्रेसी दी जाए। ये सड़कों पर आके एक दूसरे के सर फोड़े, ये एकदम एक दूसरे को समाप्त कर दे, हमारा क्या जा रहा है। तीसरी बात है इनर डेमोक्रेसी, ये चिट्ठी लेकर बैठा हूं, तेईस लोगों का चिट्ठी क्या लिखा हुआ है डेमोक्रेसी की, आप परचम सुनिए जरा। हमें एक ऐसा अध्यक्ष चाहिए जो पूर्णकालिक और प्रभावी नेतृत्व दे सके। अंग्रेजी में लिखा हुआ है full time and visible president, मतलब ये डेमोक्रेटिक चिट्ठी थी। मतलब अभी तक ये छह सालों से जो इनके अध्यक्ष थे वो पार्ट टाइम थे और वो विजिबल भी नहीं थे। यही तो हम बता रहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वही तेईस लोगों ने बताया है। दूसरा विषय क्या लिखा हुआ है, पार्टी को फिर से खड़ा करना है, मतलब पार्टी लेटी हुई है।
सुरजेवाला का बड़ा बयान, कांग्रेस के मीडिया चीफ का बड़ा बयान। कांग्रेस में CWC बैठक पर बोले रणदीप सिंह सुरजेवाला, पार्टी को कमजोर करने की छूट किसी को नहीं है।
अच्छा।
तेईस लोगों की चिट्ठी का संज्ञान लिया गया है, पार्टी कमजोर करने की छूट किसी को नहीं है। आप कह रहे थे कार्रवाई होगी, संज्ञान ले लिया गया है। संबित पात्रा क्विकली टेन सेकंड में कंप्लीट कर देना आचार्य प्रमोद कृष्णम।
मैं कंप्लीट कर लूं। हाँ देखिए, आचार्य प्रमोद कृष्णम जी डेमोक्रेसी की बात कर रहे थे। इस चिट्ठी में लिखा हुआ है कि हम एक ऐसा प्रभावी जमीनी नेता चाहते हैं जो ना सिर्फ काम करता हुआ नजर आए बल्कि असल में जमीन पर उतरकर काम करे। आप समझ रहे हैं चिट्ठी में क्या लिखा हुआ है? इसमें लिखा हुआ है कि ये जो गांधी परिवार जिसकी गुणगान ये कर रहे थे, ये केवल काम करते हुए नजर आते हैं, मतलब वीडियो रिलीज करते हैं, कुछ बाइट दे देते हैं। वो हैंडसम और अंग्रेजी वाला जो बताया था अशोक गहलोत जी ने, हमें असल में ऐसा नेता चाहिए जो जमीन पर उतर कर काम करे।
ठीक है संबित, जवाब ले लेते हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम।
ये डेमोक्रेसी है तो बहुत मुबारक हो आपको।
ये तो आपके घर की चिट्ठी है, वो कह रही है कि फुल टाइम अध्यक्ष चाहिए, वो अध्यक्ष चाहिए तो जमीन पे काम करे। यानी राहुल गांधी ये कुछ नहीं कर रहे थे, Sonia Gandhi ये कुछ नहीं कर रही हैं, इन तेईस लोगों ने साफ लिखा है।
देखिए, एक तो Amish Devgan, राहुल गांधी ने जब इस्तीफा दिया था तो उनसे किसी ने मांगा नहीं था। दूसरी बात, उन्होंने जब ये बयान दिया कि भाई मैं अध्यक्ष नहीं बनना चाहता, ना मैं बनूंगा, ना मेरे परिवार का कोई अध्यक्ष बनेगा, तो ये राहुल गांधी जी ने खुद कहा था। तीसरी बात, आज भी राहुल गांधी जी ने अध्यक्षता को स्वीकार नहीं किया है, तो राहुल गांधी के इस फैसले का स्वागत होना चाहिए, उनको अप्रिसिएट करना चाहिए, बजाय इसके कि उन्हें उस परिवार को कटघरे में खड़ा किया गया। ये जिम्मेदारी वर्किंग कमेटी की थी। मैं कहना चाहता हूं आपसे, ये वर्किंग कमेटी की गलती है और वर्किंग कमेटी को तत्काल भंग करना चाहिए। मैं तो कह रहा हूं, खुले खुले मन से कह रहा हूं इस बात को।
तो आप किसको चाहते हैं अध्यक्ष बनाया जाए? आचार्य जी, आप आप किसके खेमे के हैं, आप क्या चाहते हैं किसको अध्यक्ष बनाया जाए?
देखिए, मेरे चाहने से अगर किसी को अध्यक्ष बनाया जाता तो कांग्रेस का कार्यकर्ता और हम जैसे बहुत लोग, हम लोग चाहते थे कि पहले राहुल गांधी इस पद पे आएं, दूसरा अगर वो नहीं आते तो प्रियंका गांधी को इसका नेतृत्व दिया जाए।
अच्छा मतलब सोनिया जी को आप भी नहीं चाहते?
लेकिन कांग्रेस पार्टी का जो सिस्टम है, कांग्रेस पार्टी के अंदर नहीं, सोनिया जी खुद नहीं चाहती। सोनिया जी ने बहुत सेवा की है कांग्रेस पार्टी की। सोनिया जी को अब क्या आप सोनिया गांधी की स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखेंगे क्या? तीसरी बात, कांग्रेस के अंदर इलेक्शन होना चाहिए, ये कांग्रेस का कार्यकर्ता चाहता है।
नहीं, ये तो मेरा काम नहीं है ना सर, ये तो आपकी पार्टी का काम है।
नहीं, कांग्रेस के अंदर अध्यक्ष का, CongressPresident का इलेक्शन होना चाहिए, सिलेक्शन नहीं होना चाहिए,
अमीश भाई
वो तय अच्छा तो सिलेक्शन ही तो होता है अभी तक।
ये कांग्रेस का कार्यकर्ता चाहता है। तो लेकिन इसका जो, इसकी जिम्मेदारी जो है वो congress working committee की है।
पंडित नेहरू पंडित नेहरू के बाद इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी के बाद स्वर्गीय श्री राजीव गांधी, फिर सोनिया गांधी, फिर थोड़ी देर के लिए राहुल गांधी, फिर सोनिया गांधी।
आप राहुल गांधी को और
सीताराम केसरी की तो धोती खोल दी थी।
गलत Amish Devgan, गलत गलत गलत, गलत।
पीवी नरसिम्हा राव को तो का तो पार्थिव शरीर नहीं आने दिया था कांग्रेस हेडक्वार्टर के अंदर। ये सत्य है कि झूठ है? अगर मैं गलत हूं तो बोलिए आचार्य जी।
अमीश Amish Devgan सुनिए, हाँ मैं बता रहा हूं आप गलत हैं, आप गलत हैं।
हाँ हाँ बोलिए। हाँ जा।
निजलिंगप्पा नेहरू परिवार से नहीं थे, बाबू जगजीवन राम अध्यक्ष रहे नेहरू परिवार से नहीं थे, शंकर दयाल शर्मा नेहरू परिवार से नहीं थे, सीताराम केसरी नेहरू परिवार से नहीं थे।
समय सीमा बताइए सबकी, मैं आपको बताता हूं कब कब कौन कौन अध्यक्ष रहा, कितने समय के लिए लिया।
लगभग 18 अध्यक्ष, अध्यक्ष लगभग लगभग 18 अध्यक्ष वो हैं जो नेहरू गांधी खानदान से बाहर के थे।
स, स, उनके उनके साल बताइए और गांधी परिवार के साल बताइए, और गांधी परिवार के साल बताइए।
तो आप नेहरू गांधी खानदान के खिलाफ क्यों हैं? गांधी परिवार तो क्या, अरे भाई गांधी परिवार चिल्ला चिल्ला के कह रहा कि हम अध्यक्ष नहीं बनना चाहते, तो ये Congress Working Committee का दायित्व और जिम्मेदारी है कि उन्हें नया अध्यक्ष देना चाहिए।
तो बना दे मिलिंद देओड़ा को, बना दे सचिन पायलट को, बना दे अशोक गहलोत को, बता बना दे कमलनाथ को, बना दे दिग्विजय सिंह को।
इसकी जिम्मेदारी मैं मैं वही कह रहा हूं, इसकी जिम्मेदारी Congress Working Committee की है। मैं कहता हूं नेहरू गांधी खानदान के खिलाफ एक साजिश हो रही है,
तो फिर आप हम पे क्यों गुस्सा दिखा रहे हैं? ये कमाल है। एक सेकंड, ये तो कमाल है।
इसलिए कि आप नेहरू गांधी खानदान को बदनाम करना चाहते हैं, इसलिए आप बदनाम करना चाहते हैं।
ओके, आप गुस्सा अशोक वानखड़े पे हो गए। पहले आपने अशोक वानखड़े को बोल दिया कि ये ये वो ये सब जमीनी नेता हैं, इन जमीनी नेताओं का हश्र क्या हो रहा है?
आप ये आप ये Amish Devgan जी, अमीश Amish Devgan, आप चाहते हैं कि नेहरू गांधी खानदान पद लोलुप है, सत्ता लोलुप है, वो अध्यक्षता नहीं छोड़ना चाहता, ऐसा परसेप्शन क्रिएट करना चाहते हैं, जबकि है उल्टा।
बताइए।
चिल्ला चिल्ला के
अच्छा ठीक है,
अमीश भाई
राहुल गांधी कह रहे हैं मैं अध्यक्ष नहीं बनूंगा।
अशोक वानखड़े, अशोक वानखड़े
हाँ,
भाऊ,
दो तीन चीजें हैं। देखो अमीश, अमीश एक मिनट, अमीश ये जो बार बार कह रहे कि ये जमीन से जुड़े हुए लोग हैं, ये थे एक जमाने में, अब दिल्ली में रहने के बाद इनकी जमीन छूट गई है। कब तक इतिहास में रहेंगे? इन पुराने लोगों को कब तक ढोएंगे?
तो अब किसकी जमीन बची है? अच्छा वानखेड़े जी बताइए किसकी जमीन बची है, कौन?
पार्टी को नया लोग आने चाहिए। और रही गांधी परिवार, एक एक सेकंड, एक सेकंड, एक मिनट आचार्य जी मुझे बोलने दीजिए ना, आचार्य जी मुझे बोलने दीजिए।
अच्छा बताइए, you are right. हाँ हाँ हाँ, बोले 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 बोले।
आपने जो तमाम गांधी परिवार के रहित जो नाम गिने हैं, आपने जगजीवन राम से लेकर तमाम लोगों के नाम गिने हैं, ये तब अध्यक्ष बने जब गांधी परिवार का कोई ना कोई प्राइम मिनिस्टर था। जब वो प्राइम मिनिस्टर था तो सत्ता उनके हाथ में थी। इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी, कांग्रेस में अध्यक्ष था, कांग्रेस ने एक आदमी को, नीलम संजीव रेड्डी को राष्ट्रपति घोषित किया। क्या किया इंदिरा गांधी ने?
वीवी गिरी को लाया और अपने पार्टी का सदस्य गिरा दिया। तो तब ताकत पूरी प्राइम मिनिस्टर के पास हुआ करती थी। जब आपके पास सत्ता नहीं होती तो बाद में ये हुआ कि प्राइम मिनिस्टर भी अपना और अध्यक्ष भी अपना। बीच में एक बार नरसिंह राव आ गए, उसके टाइम पे केसरी जी आ गए, क्योंकि सोनिया जी पीछे थी। ये बात आप जान लीजिए, कोई भी क्षेत्रीय दल हो या कांग्रेस हो, अपने देश में वाम दलों को छोड़ के ऐसा कोई राजनीतिक दल नहीं है जिनके जिनके अध्यक्ष या जिनके प्राइम मिनिस्टर एक परिवार से या एक एक संगठन से नहीं आए। आज मैं बीजेपी की इज्जत करता हूं, लेकिन बीजेपी में नॉन संघी, जो संघ की शाखा से नहीं आया वो अध्यक्ष भी नहीं बन सकता कभी और प्राइम मिनिस्टर भी नहीं बन सकता, क्योंकि वो उनका पितृ स्थान है भैया, वो आएंगे, वो उनकी पार्टी है, वैसी चलेगी। कांग्रेस में आज चिट्ठी लेके बड़े मजे मजे से पढ़ रहे हैं संदीप पात्रा जी। जब चिट्ठी अरुण शौरी लिखते हैं, जब सिन्हा साहब लिखते थे चिट्ठी, शत्रुघ्न सिन्हा बोलते थे, और अभी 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 स्वामी जी बोले, सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि नरेंद्र मोदी का क्या कंट्रीब्यूशन है राम मंदिर में, टेलीविजन पे कहा, सारी दुनिया को पता है।
संबित संबित को स्क्रीन पर लाइए।
इसके बावजूद भी ये होता है। प्राइम मिनिस्टर खुद कहते हैं कि ये बल्ले से मारने वाला विधायक पार्टी में क्या कर रहा है, वो पार्टी में है। प्राइम मिनिस्टर खुद कहते हैं कि आज मैं बहुत पीड़ित हूं कि महिमा मंडित करने वाले नथुराम गोडसे को लोग लोकसभा में बैठे हैं, उन्हीं के पार्टी में बैठे हैं। ये मजबूरियां होती हैं, ये हर पार्टी की मजबूरियां हैं। मैं गलत नहीं कहता नरेंद्र मोदी जी को, उनका दिल एक कहता है लेकिन संगठन चलाना होता है।
संबित पात्रा, अशोक वानखड़े को जवाब।
वैसे ही
अशो, अशोक जी,
अशोक
वैसे ही
आपने
जी कह लीजिए।
कांग्रेस को भी कई मजबूरियां हैं।
क्योंकि आरएसएस का जिक्र किया, आरएसएस आरएसएस
गांधी परिवार के सिवा कांग्रेस चल नहीं सकती, ये सत्य है, ये गलत या सही ये बाद में, लेकिन गांधी परिवार के बगैर कांग्रेस नहीं चल सकती।
ओके, आपने आरएसएस और गांधी परिवार को बराबरी पे खड़ा करने की कोशिश करी। संबित जवाब।
नहीं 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 भाई भाई ये दुर्भाग्य है, लेकिन
देखिए अमीश भाई, एक बात मैं,
मैं 10 सेकंड, मैं मैं अशोक वानखेड़े जी से कुछ बात करना चाहता हूं, 10 सेकंड।
गांधी परिवार के बगैर कांग्रेस नहीं चलती, ये सत्यता है।
चलिए अब मैं जरा आ जाऊं आराम से, मैं चिल्लाने वाला नहीं हूं।
अमीश।
देखिए, मैं आज हमारे पार्टी में किस प्रकार की परिस्थिति है क्या नहीं है, ये सब मैं डिस्कस क्यों करूं, क्यों करूं मैं? ये Congress Working Committee जो है ये नॉन वर्किंग कमेटी बनी हुई है, मैं क्यों बीजेपी क्या है एक्सप्लेन करने जाऊं? भैया आज पूरा हिंदुस्तान बीजेपी को शासन दे रहा है, मोदी जी पर विश्वास करता है, कुछ तो कारण है ना। और ये डेमोक्रेसी, देखिए आज जेपी नड्डा जी, जगत प्रकाश नड्डा जी हमारे अध्यक्ष हैं, कल तक कोई भी, आप अशोक वानखेड़े जी से पूछिए, मेरे बड़े भाई हैं, अशोक वानखेड़े जी भी नहीं जानते थे, आचार्य जी भी नहीं जानते थे, मैं भी नहीं जानता था और आप भी नहीं जानते थे कि नड्डा जी अध्यक्ष बनेंगे।
नहीं नहीं क्या
सर मैं कंप्लीट कर लूं, अमित शाह के बाद कौन बनेंगे?
नहीं नहीं नड्डा जी जान रहे थे नहीं, एक सेकंड एक सेकंड, नड्डा जी हो रहे थे क्या?
नड्डा जी, सर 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 मैं सर मैं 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 पचास सेकंड बोल लूं सर, उसके बाद आप बोल लीजिएगा।
नड्डा जी संघ से नहीं है क्या? नड्डा जी संघ की शाखा से नहीं आए हैं?
सर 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 मैं प्लीज मैं कंप्लीट कर लूं सर, सर सर मैं कंप्लीट कर लूं सर, मैं कंप्लीट कर लेता हूं, आप ही का है सब कुछ सर, मैं तो छोटा भाई हूं आपका, मैं कंप्लीट कर लूं सर।
हाँ
देखिए, संघ की शाखा को गांधी परिवार से कंपेयर नहीं किया जा सकता है। एक परिवार, मैंने कहा ना, उसमें फर्क है।
<laughs> आ, आ, आपका सोच है, आपका सोच है,
कांग्रेस के अंदर परिवार ही पार्टी है और हमारे यहां पार्टी ही परिवार है।
हम कांग्रेस के यहाँ परिवार ही पार्टी है और हमारे यहाँ पार्टी ही परिवार है। ये फर्क है हमारे डेफिनेशन और उनके डेफिनेशन में। इसलिए ये कंपैरिजन बिल्कुल, मैं आज क्यों कांग्रेस नॉन वर्किंग कमेटी के बारे में डिस्कस करूं, दो तीन बातें महत्वपूर्ण है। यहाँ जो कहा गया कि सोनिया जी के स्वास्थ्य के स...
ठीक है संबित, संबित एक सेकंड, आचा, आचार्य कुछ कहना चाह रहे हैं। संबित, संबित एक सेकंड, आपको मैं मौका देता हूं।
नहीं, मैं कंप्लीट कर लूं, मैं मैं कंप्लीट कर लूं, मैं मैं कंप्लीट कर लूं आचार्य जी आपकी अनुमति से मैं कंप्लीट कर लूं, मैं कंप्लीट कर लूं।
आचार्य ठीक है, आप दस सेकंड लीजिए, दस सेकंड लीजिए, कंप्लीट करिए। जी जी।
ऐसे दस सेकंड मत, तीन लोग हैं, थोड़ा तीस सेकंड दे दीजिए। देखिए, पहली बात है, आपको कांग्रेस के इतिहास को जानना होगा। From Allan to Antonio, who is Allan? Allan Octavia Hume, A O Hume, eighteen, Congress के इतिहास को जानिए। फ्रॉम अलान टू एंटोनियो, मतलब 1885 में जब अलान ऑक्टेविया ह्यूम ने शुरू किया था कांग्रेस पार्टी को, और आज जब 2020 में एंटोनियो माइनो अर्थात आदरणीय सोनिया गांधी जी उसकी अध्यक्षा है, उसके बीच ए टू जेड के बीच में जितना अल्फाबेट होता है उतनी बार कांग्रेस पार्टी टूटी है। कांग्रेस पार्टी का हकीकत है कि बैल से गाय और बछड़े तक, बैल से गाय और बछड़े तक, गाय और बछड़े से हाथ तक, और हाथ से राख तक की सफर है ये। आज राख और खाक तक कांग्रेस जा चुकी है। ये आरंभ बैल से हुई थी, पहले बैल बने हुए थे, फिर गाय और बछड़े बने, उसके बाद गाय और बछड़े का क्या किया वो आपको पता है, फिर ये हाथ पर आए और आज हाथ भी साथ छूट के गई है, ये राख और खाक पे जा रहे हैं। निंजलप्पा का जी के बारे में भी जिक्र कर रहे थे, 1969 में निंजलप्पा जी ने कांग्रेस को डिवाइड किया था कि नहीं? कांग्रेस आर बनी थी कि नहीं? कितनी बार कांग्रेस, जब भी ये सत्ता से बाहर होते हैं, ये सत्ता लोभी लोग उतनी बार कांग्रेस को तोड़ते हैं।
जवाब, जवाब, ओके, अच्छा, अच्छा, जी जी, ओके।
और आप देखिएगा यही कांग्रेस जेड तक जाएगी।
आचार्य प्रमोद कृष्णम, संबित पात्रा की भी बात का जवाब और अशोक वानखड़े की बात का भी जवाब।
देखिए, पहली बात तो यह है कि जब ये चिट्ठी नहीं लिखी गई थी तो उससे पहले क्या कहा जाता था, कांग्रेस पार्टी के अंदर एक चमचों की जमात है, कोई कुछ नहीं बोलता है, नेता नहीं है, नौकर हैं। आज तेईस लोगों ने कांग्रेस नेतृत्व के सामने अपनी एक चिट्ठी लिखी, मुद्दे उठाए हैं, तो ये इंटरनल मैटर है, लेकिन उठाए हैं ना।
तो आप मान रहे हैं कि ये तेईस लोग चमचे नहीं है, जो बाकी बाकी लोग हैं वो चमचे हैं?
सुनिए, मैं ये कहना चाहता हूं कि चमचागिरी बीजेपी में है। आज किसी की हैसियत है कि छह साल के कार्यकाल पे कोई किसी निर्णय पे सरकार की समीक्षा कर ले, पहली बात।
नहीं, पर कांग्रेस की बात है ना ये तो।
दूसरी बात, दूसरों के बारे में बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। अभी मैं आपसे ये कहना चाहता हूं Amish Devgan जी कि ये जो अभी संबित पात्रा ने कहा कि डॉक्टर पात्रा ये कह रहे थे कि साहब वो परिवार, वो परिवार,
चलिए, बीजेपी में चमचागिरी है, कांग्रेस में इन तेईस लोगों के अलावा बाकी सब चमचे हैं। आचार्य जी, कांग्रेस में इन तेईस लोगों के अलावा बाकी सब चमचे हैं।
डॉक्टर डॉक्टर पात्रा बोल रहे थे, संबित पात्रा ने कहा कि साहब संघ परिवार और ये परिवार में अंतर है। बिल्कुल अंतर है, मैं सहमत हूं। ये परिवार बलिदानी परिवार है, इन्होंने दो दो पूर्व प्रधानमंत्रियों की लाशें देखी हैं, इंदिरा गांधी का बलिदान देखा है भाई, ये अलग है, इस परिवार की तुलना नहीं हो सकती है। लेकिन ये परिवार कहां कह रहा हमें अध्यक्षता दे दो, मेरा सवाल ये है, इस पर आप क्यों नहीं आना चाहते? आज वो सवाल उठाया तो कोई ऐसी पार्टी है जिसके अंदर इनर डेमोक्रेसी है, आंतरिक लोकतंत्र है, आपके यहाँ तो है नहीं, कोई सवाल नहीं उठा सकता। अगर इन्होंने चिट्ठी लिख दी तो भी
संबित जवाब।
अब आना पड़ेगा,
गलत, नहीं लिखी तो भी गलत। अरे भैया हैं, आप अपनी बात करो ना।
आना आता, ठीक ठीक
मैं अशोक बानखेड़े जी की बात से सहमत हूं कि जब सुब्रमण्यम स्वामी कहते हैं तो उस पर जवाब क्यों नहीं देते?
ठीक
आपके यहां भी हो रहा है बवाल।
ठीक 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 ठीक
जब आपके यहां यह कहा जाता है कि साहब आडवाणी जी की दुर्गति हो रही है, ये बवाल हो रहा है। मुरली मनोहर जोशी का क्या हो रहा है, बवाल हो रहा है।
ठीक ठीक,
अरुण शौरी आपके यहाँ है, ये सब आप ही के यहाँ है। तो हर पार्टी के अंदर Amish Devgan जी, हर पार्टी के अंदर मतभेद होता है, कांग्रेस
चलिए अब अब मैं आ जाता, ठीक,
तो मतलब तो आप मान रहे हैं मतभेद मतभेद है, कुछ
पार्टी के अंदर भी है, मैं स्वीकार करता हूं। लेकिन कांग्रेस
अब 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 ओहो,
चमचे हैं, ये तेईस लोग चमचे नहीं है। संबित पात्रा।
अब मैं जवाब दे दूं।
नहीं, नहीं, मतभेद क्यों नहीं, नहीं राजनीति मतभेद होता है, कांग्रेस पार्टी के
देखिए पहली बार पहली पहली
नहीं नहीं, संघ
अंदर भी
बार अरे
परिवार,
है, मैं झूठ क्यों
आचा आचार्य जी,
ना ना, संघ परिवार की
बोलूंगा।
आचार्य जी, मैं अरे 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 ओहो, यहाँ संघ
स्थापना डॉक्टर हेडगेवार ने करी थी। तो डॉक्टर हेडगेवार का अगर सदस्य पूर्णकालिक
देखिए संबित पात्रा जी की तरह,
परिवार कहाँ से आ गया जी?
होकर ही अध्यक्ष, संघ का अध्यक्ष रहता, संघ का सर संचालक रहता, तो आप कहते संघ में भी परिवारवाद चलता है, आपका आरोप सही होता।
प्रभु प्रभु मुझे बोलने दिया जाए,
लेकिन ऐसा तो है नहीं ना वहां पर, ऐसा तो है नहीं ना।
देखिए संबित पात्रा, देखिए, देखिए
यहां पंडित नेहरू ने कहानी शुरू करी,
प्रभु मुझे बोलने दिया जाए।
Amish Devgan, अमीश, अमीश,
मोतीलाल नेहरू ने कहानी शुरू करी, और उसके बाद आज आज उसके बाद उनकी बेटी, उसके
अरे
अमीश,
बाद उनकी बेटी के बेटा, फिर दूसरा बेटा, फिर बहू, फिर पोता,
आ, आ, मेरे मेरे समय में अतिक्रमण न किया जाए, प्रभु मुझे बोलने दिया जाए।
अमीश,
फिर अब पोती भी। तो परिवारवाद ये होता है आचार्य जी।
Amish Devgan, अमीश, अमीश, आप नैरेटिव बदल रहे हैं।
अरे अमीश भाई,
मैं
नेहरू गांधी
अब ये मेरा समय था, ये
नैरेटिव नहीं बदल रहा,
परिवार कहां कह रहा है कि
अन्यथा हो
नैरेटिव कांग्रेस खुद
अध्यक्षता हमें दे
रहा है,
अपना बदल रही है।
दो?
मेरे पे जुल्म हो रहा है।
नहीं कहां कह रहा है वो? नहीं कहां कह रहा है वो? क्या राहुल गांधी ने कहा मुझे अध्यक्ष बना दो? सब पूरी कांग्रेस पार्टी कह रही है राहुल जी आप अध्यक्षता ले लो, नहीं लेंगे, उन्होंने मना कर दिया।
कमाल की बात है, राहुल गांधी अध्यक्ष बनना नहीं चाहते, Sonia Gandhi अध्यक्ष नहीं बनना चाहती, फिर भी इंटरिम अध्यक्ष Sonia Gandhi बन जाती हैं।
तो इस
अरे इतना अटैक हम लोगों के ऊपर कर दिया, थोड़ा सा हमें बोलने का मौका
संबित पात्रा,
तो कांग्रेस, कांग्रेस पार्टी का,
दिया जाए अमीश भाई।
संबित पात्रा, राहुल गांधी
कांग्रेस पार्टी का एक
जरा
अध्यक्ष बनना नहीं
सिस्टम है,
शांत, मैं
चाहते,
चुनाव
थोड़ा सा तो बोल लूं। अब ऐसे लड़,
गांधी परिवार
होगा, ऑल इंडिया
आप लोग
बलिदानी परिवार है।
Congress कमेटी का सेशन होगा, पार्टी will decide,
सब आपस में बात करिएगा तो हम क्या करेंगे फिर? हाँ, ओहो
पार्टी डिसाइड करेगी कौन अध्यक्ष
संबित
अमीश भाई, अब थोड़ा सा
बनेगा।
रिस्पॉन्ड
संबित पात्रा डिसाइड थोड़ी करेंगे या Amish Devgan डिसाइड थोड़ी करेंगे कांग्रेस का अध्यक्ष कौन होगा।
मैं बोल लेता हूँ, ठीक है। चल, अरे मैं कहाँ डिसाइड कर रहा हूँ, अब रुक जाइए,
पार्टी will decide,
तो करे पार्टी डिसाइड।
अब चलिए, अब मैं बोल तो दूँ।
आज बैठी थी, आज 12 घंटे पार्टी बैठी, नहीं डिसाइड कर पाई, पिछले सवा साल से नहीं डिसाइड कर पाई, अगले एक साल तक के लिए भी टाल
अरे अरे अमीश भाई थोड़ा मुझे बोलने दिया
कर लेंगे,
दिया गया है।
जाए।
पार्टी डिसाइड करेगी, पार्टी डिसाइड करेगी, एक साल से तो डिसाइड नहीं हुआ ना आचार्य जी।
अगले छह महीने में कर लेंगे, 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 चिंता मत
तो फिर ये बोलिए ना
चलिए अब आचार्य जी से ही बात कर लीजिए।
करो, कर लेंगे, करेंगे,
संबित।
कर लेंगे, बिल्कुल करेंगे।
अरे अमीश भाई, आचार्य जी ने कहा कि आज वो मेरे से उलझेंगे नहीं, वो थोड़ा डरे हुए हैं। मैं तो आचार्य जी से कह रहा हूं कि वो इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? इतना गुस्सा तो कपिल सिब्बल और गुलाम नबी आज़ाद भी नहीं कर रहे हैं, जिनको गद्दार और न जाने क्या क्या कह दिया गया है। गुस्सा थूक दीजिए आचार्य जी, बिल्कुल, जिसके वो तीन खड़े हैं, जिसके पीछे जाना है जाइए, गुस्सा मत करिए, सेहत के लिए अच्छी बात नहीं है। इतना गुस्सा दे कपिल सिब्बल कर रहे हैं क्या? चुपचाप ट्वीट डिलीट कर दिया है, आप मत गुस्सा खाइए। दूसरी बात, आचार्य जी ने कहा कि ये परिवार बहुत बलिदानी परिवार है, महान परिवार है, और उसके बदले में परिवार को हम लोगों को सम्मान। मैं तो मिठाई का डब्बा खाली में लेके आया था क्या?
ये मिठाई का डब्बा सुबह से लेके मैं क्यों बैठा हूं? ये मिठाई का डब्बा परिवार के लिए ही लेके बैठा हूं। राहुल गांधी अगर अध्यक्ष बन जाते आज कांग्रेस नॉन वर्किंग कमेटी के फंक्शनल के बाद, और अभी सुरजेवाला जी उनके अनाउंसमेंट करते, तो ये काजू कतली आज चारों तरफ बंट रहे होते। ये काजू कतली अब ऐसे ही रखे रह जाएंगे, कौन खाएगा इनको? और मैं तो कह रहा हूं इसकी रीएम्बर्समेंट कांग्रेस को ही करना पड़ेगा। परिवार के ऊपर हम हम साजिश कर रहे हैं, इन्होंने कहा कि हम साजिश कर रहे हैं परिवार के खिलाफ। अरे एक मिठाई खरीद के लाए हैं, सारे बीजेपी के कार्यकर्ता मिठाई खरीद के बैठे हुए हैं, आप लोगों ने साजिश किया है। और कांग्रेस, आपने कहा Congress Working Committee जो है इसकी बदमाशी है।
नहीं नहीं, देखिए
आप बताइए Congress Working Committee की अध्यक्षा कौन है?
एक
मतलब Congress Working Committee की अध्यक्षा तो स्वयं महामहिम माताश्री सोनिया जी हैं।
मैं
तो आपने तो सोनिया जी के ऊपर उंगली उठा दिया है कि सारी गलती सोनिया जी की है, और आप यहां पर भले बन के बैठे हुए हैं, मेरे से खफा खा रहे हैं। देखिए ये ये हमारे ऊपर अटैक करके कुछ नहीं होगा। आज कांग्रेस पार्टी को डिबेट में नहीं आना चाहिए था, चुपचाप घर में तकिए के ऊपर मुंह रख के रोना था।
नहीं संबित, संबित एक मिनट,
आज बेकार का डिबेट में आए हैं आप लोग।
आचार्य जी,
और, और आचार्य जी एक एक प्रश्न था।
संबित तुम्हें एक सजेशन है, संबित एक मिनट, एक सजेशन, एक मिनट, एक
आचार्य नहीं, आचार्य जी दस सेकंड और दस सेकंड, दस सेकंड में एक प्रश्न है। अच्छा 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 अशोक जी बोल रहे, अशोक जी का एक दस सेकंड, एक दस सेकंड, अशोक जी एक दस सेकंड। पता है अशोक जी, कल ये सारी की सारी कांग्रेस पार्टी कह
नहीं नहीं, मैं एक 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 सजेशन, छोटा सजेशन, लाइट मूड में
अच्छा एक
रही थी,
सजेशन दे रहा हूं,
सेकंड संबित, अशोक एक सजेशन दे रहे हैं, एक सजेशन दे रहे हैं, बोलिए बोलिए अशोक, अशोक सजेशन दे रहे हैं आप।
हाँ हाँ अच्छा ठीक है, हाँ सजेशन, बड़े भाई है, सजेशन दीजिए
सजेशन देखो संबित, आइंदा आइंदा कांग्रेस को कांग्रेस को लेके कोई भी मिठाई मत खरीदिएगा, ड्राई फ्रूट्स खरीदिएगा। जब आप चुनाव लड़ रहे थे लोकसभा का, तब मैंने ड्राई फ्रूट का डब्बा लेके खरीदा था, ये सोच के कि मेरा भाई चुनाव जीतेगा तो मुझे जाना है, लेकिन वो ड्राई फ्रूट का डब्बा जल्दी खराब नहीं होगा, मैंने फ्रिज में रखा है और मुझे विश्वास है अगला लोकसभा पूरी से मेरा भाई जीतेगा और वो ड्राई फ्रूट मैं किसी के रीइंबर्समेंट नहीं मांगूंगा और बाकायदा आपसे लूंगा।
ना। ठीक ठीक है, अरे वो मुझे भेज दीजिए, अरे वो छोड़ दीजिए, अभी भेज दीजिए, अगला किसने देखा है?
तो आप अभी मिठाई नहीं, अगली नहीं नहीं अगला मैं तो भाई देखो मैं तो जीत पे बांटूंगा।
अरे अशोक भाई, अशोक भाई वो ड्राई फ्रूट का डब्बा मुझे अभी भेजिए।
अरे ऐसा तो आप पे, अरे मैं तो क्या कहूं, मैं तो अभी आप बाहर आप, आप मैंने क्या कहा, अरे मैं, मैंने क्या कहा, ड्राई
ना ना ना, मैं तो अभी अरे छोड़ो ना जीत, मैं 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 आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, आप मेरे बड़े, अरे अशोक भाई उसको छोड़ दो, अशोक भाई, अशोक भाई छोटे भाई को तो बोलने दो।
नहीं नहीं मैंने मैंने आ, बोलो नहीं नहीं मैंने क्या कहा, नहीं नहीं यार अजीब बात कर रहे हो, मुझे एक बात बताओ, वो मिठाई का डब्बा आप मुझे भेज दो, मैं ड्राई फ्रूट का डब्बा उसी हाथ में भेज देता हूं, क्योंकि मुझे शुगर है नहीं।
अरे आपने मेरे लिए डब्बा भी खरीदा, आपने छोटे भाई को बोलने नहीं दे रहे हो, थोड़ा सा तो बोलने दो। अशोक भाई आप मुझे, अशोक भाई सुनो, अशोक भाई छोटा भाई हूं, बोल लेने दो अशोक भाई,
मैं देखो मैं मिठाई खाऊंगा, कांग्रेस को जाने दो यार, क्या मतलब है कांग्रेस का, ये व्यक्तिगत आप और आपके पास आप उसी हाथ उसी हाथ में ड्राई फ्रूट्स का डब्बा आपके पास, उसके हाथ में ड्राई फ्रूट का
मैं भेजता हूं, मैं कल आपके घर पहुंच जाएगा, काजू कतली कल आपके घर पहुंचेगा। आ, आप आपसे एक निवेदन, अशोक भाई, अशोक भाई, अशोक अशोक भाई, अशोक भाई, आपके छोटे भाई को बोलने। अरे अशोक भाई मैं
चलिए आप,
डब्बा आपके साथ, खत्म हो गई बात।
छोटा भाई हूं, मैं आपको कुछ भी, सुनो सुनो, मैं कंप्लीट कर लूं, कंप्लीट कर लूं।
मैंने सजेशन दिया और एक्सचेंज ऑफ मिठाई हो गई।
अशोक भाई सुनो, अशोक भाई सुनो, अशोक भाई सुनो।
हाँ, हाँ
अब अशोक भाई आप मेरे बड़े भाई हो, जो छोटा भाई होता है ना वो आपको काजू कतली दे या नहीं दे, आपको दस डब्बे ऐसे ही दे देने चाहिए।
बिल्कुल,
अरे मैं छोटा हूं आपसे उम्र में, अनुभव में, सब चीज़ में छोटा हूं, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, मैं तो चुनाव हार गया, आप मुझे जगन्नाथपुरी के लिए जो आपने खरीदा था डब्बा, वो डब्बा भेजो, मैं भगवान जगन्नाथ जी के चरणों में उसको प्रसाद चढ़ाऊंगा, मैं प्रसाद।
हाँ नहीं मैं राजनीति में नहीं हूं, मैं एक छोटा पत्रकार हूं, दस डब्बों की औकात मेरी नहीं है। देखिए मेरी ना मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी से हूं ना सत्ता में हूं।
मैंने क्या कहा?
मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, मैं प्रसाद चढ़ाऊंगा उसका,
मैंने क्या कहा? मैंने मैंने अरे
ठीक है,
मैं भगवान जगन्नाथ जी को प्रसाद चढ़ा के आपकी लंबी आयु के लिए कामना करूंगा।
बाबा वो मैंने मैं, मैंने क्या कहा? मैंने मेरा नहीं नहीं मैं भी भगवान जगन्नाथ का बहुत बड़ा भक्त था, लेकिन मेरी मेरी जगन्नाथ से बहुत नाराजगी है आपके चुनाव हारने के बाद।
मैं आपका छोटा भाई बोलता हूं। बहरहाल मुझे अभी बहस कंप्लीट करने दिया जाए। सर तुम आ, था क्यों? अभी भी हैं,
मैंने उनको कहा कि जब
अच्छा ठीक है, ठीक है, एक, एक सेकेंड,
कोई बात, अरे कोई बात नहीं, वो कोई बात नहीं, वो मेरे चुनाव का विषय ही नहीं।
तक जब तक मेरा भाई चुनाव नहीं जीतेगा मैं पुरी में नहीं आऊंगा।
अरे अरे कोई बात नहीं, आप मुझे, मेरी कोई नाराजगी नहीं है ना, आप क्यों नाराज हो रहे हैं?
मैंने कहा उनको, नहीं नहीं बताया मैंने आपको एक मिठाई का, अरे मैंने लाइट मूड में मैंने आपको कहा था भी कि एक लाइट मूड में सजेशन है।
मैं मेरे मेरे को तो मेरे को तो अपने मेरे को अपने भगवान से कोई नाराजगी नहीं है, मेरे को तो उनसे नाराजगी नहीं है, मैं तो मिठाई बांट रहा हूं, आप क्यों परेशान हो रहे हैं?
रही दस डब्बों की बात, मेरी औकात दस डब्बे की नहीं है। मैंने क्या कहा, मैंने मैंने क्या कहा, मैंने अरे बाबा मैं मैं भी नाराजगी क्या है, मैं परेशान कहाँ हो रहा हूँ यार, अजीब बात कर रहे हो तुम यार, नाराजगी क्या इस बात में?
देखिए अशोक जी, आप आप छोड़ दीजिए, मुझे विषय पे आने दीजिए। अब हो गया ना, हो गया, हो गया, हो, हो गया, तो हो गया ना, अब हो गया, आप मुझे बोलने दिया जाए।
मैंने एक लाइट मूड में आपको बताया, आप, आप बुरा लग गया आपको बहुत, आपको बहुत बुरा लग गया इस बात का।
नहीं तो हो गया। आप आपने आपने मेरे लिए ड्राई फ्रूट खरीदा है, मैं आपसे ड्राई फ्रूट ले लूंगा, मैं ले लूंगा ड्राई फ्रूट, अब मुझे बोलने दिया जाए, धन्यवाद।
नहीं नहीं, हाँ बिल्कुल दे दूंगा मैं, लेकिन लेकिन जैसी कि आपकी आदत है बड़ा चढ़ा के मत बोलिएगा।
देखिए अमीश भाई, अमीश भाई ठीक है, अब हो गया,
मैंने एक डब्बा खरीदा है एक किलो का, वही दूंगा, आप दस डब्बे मत जोड़िएगा, एक ही डब्बा बोला मैंने, क्योंकि आपकी आदत है टेलीविजन पर डिस्कशन करते समय हमेशा बड़ा बोलने की, तो मैं एक ही डब्बा है वो मैं आपको छोड़ दूंगा।
चलिए मैं, अरे मैं, अरे कोई नहीं, मैं आपसे दस मांग लूंगा तो आप दे देना ना, दस भी, अगर दस भी मांग लूंगा तो आपका दिल इतना बड़ा है, आप दस भी दे दोगे, ठीक है। अब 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 विषय पे आते देखिए, देखिए
ना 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 मेरे भैया, मैं, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग नहीं करता, मैं एक अदना सा पत्रकार हूं।
चलिए अब अब
अब हाँ ठीक है ना, तो ये मेरी एक की है, मैं एक दूंगा, बाकायदा दूंगा, पहुंचाऊंगा कल घर।
मैं आधा डब्बा लूंगा, हो गया, मैं डब्बा नहीं लूंगा, हो गया। चलिए मैं एक ही डब्बा लूंगा, आप विषय पे आते।
चलो ठीक है, ठीक है, डन। नहीं डब्बा तो पहुंचाऊंगा मैं।
देखिए अमीश भाई,
<laughs>
कांग्रेस कांग्रेस congress party के अध्यक्ष के लिए सर फुटवल हो रहा है, ये इतना इसमें भड़कने की क्या आवश्यकता है? कोई भी व्यक्ति, इसमें हमारा क्या लेना देना? आप बताइए, ये मोदी जी का कर्तव्य है, ये अमित शाह जी का और जगत प्रकाश नड्डा जी का दायित्व है कि कांग्रेस की CWC अच्छे से काम करे, ये बैठे, सही चुनाव करे। और ये जो चिट्ठी तेईस लोगों ने लिखा है, ये हमने लिखवा दिया था, ऑन अ सीरियस नोट, ये हमने लिखवा दिया था। ये कान पकड़ के सबको एक एक तेईस नेताओं को लाके लिखो, तुम सब यहाँ पर लिखो, ये हमने लिखवाया था।
जी।
और इनके यहाँ पर सिर फटवल हो रहा है और लोग हम पे नाराज ऐसे हो रहे हैं जैसे हमने लड़ा लड़ा, लड़ाई लड़वा दिया है। मैं ईश्वर से प्रार्थना कर रहा हूं, अगर यही इंटरनल डेमोक्रेसी है और ज्यादा इंटरनल डेमोक्रेसी हो, हमें क्या इसमें मुश्किल है?
ओके, आचार्य प्रमोद कृष्णम, अच्छा जी जी संबित, संबित आपने बोला आचार्य प्रमोद कृष्णम, आचार्य प्रमोद कृष्णम
देखिए अमीश, एक तो पहली बात साफ कर देता हूं, राहुल गांधी पद के लालची नहीं है। अगर उन्हें अध्यक्षता अपने पास रखनी होती तो उन्हें अध्यक्षता से कोई हटा नहीं रहा था। 2013 का वाकया अशोक वानखेड़े जी को याद होगा, आपको भी याद होगा, उन्हें प्राइम मिनिस्टर बनाने की मांग उठी थी। कार्यकर्ताओं ने कहा था 2013 में कि मनमोहन सिंह जी की जगह राहुल गांधी को प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए। राहुल गांधी ने एक्सेप्ट नहीं किया था। तो राहुल गांधी पद के लालची नहीं है, माफ करना, राहुल गांधी पद और सत्ता के लालची नहीं है कि लाल, लालच के अंदर सत्ता के लिए वो अपना ईमान बेचते हों।
नहीं, पर उन्होंने उन्होंने अध्यादेश फाड़ दिया था, उन्होंने प्रधानमंत्री का कैबिनेट का अध्यादेश फाड़ दिया था।
ये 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 सब देखिए किस तरह से सरकार मध्य प्रदेश की गिराई गई, राजस्थान में क्या क्या हुआ, ये सब देश के सामने है। राहुल गांधी उस तरह के नेता नहीं है, नंबर एक। नंबर टू, अभी संबित पात्रा जी कह रहे थे कि आचार्य जी आप मुझसे घबराते हैं। भाई घबराएंगे क्यों नहीं, आपने हमारे परिवार का एक सदस्य छीन लिया और जब आप बीमार हुए तो हमने प्रार्थनाएं की थी जब आपको कोविड हुआ था, लेकिन आप इस पे हंस रहे हैं।
अच्छा,
आप ये कह रहे हैं आचार्य जी कहीं आपको हृदय की पीड़ा तो नहीं हो जाएगी।
ये कितने गंदे लोग हैं, मतलब इतने गंदे लोग ये हो सकते हैं, कितने गंदे लोग हैं ये, ये कितने गंदे लोग हैं सर, सोचिए।
आप कैसी बातें करते हैं ये? आप आ, आपको आपको प्रसन्नता हो रही है, आपको हैं, आपको आपको शर्म, आपको आपको जेवा देता है ये, आपको ये शोभा देता है।
क्यों प्रार्थना किया था मेरे लिए कोविड के लिए?
आपने ये बात क्यों कही?
नहीं नहीं, आपने क्यों प्रार्थना की मेरे लिए?
आपने ये, ये आपने क्यों कही?
आप बद्दुआएं ही देते हैं, प्रार्थना कर नहीं सकते हैं आप जैसे लोग, मैं बता दूं आपको।
आपने क्यों कही ये बात क्यों कही आज? क्या आपको क्या क्या आप जैसे लोगों को शोभा देता है?
ना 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 ना, मुझे आपकी प्रार्थना की आवश्यकता नहीं है, अपनी प्रार्थना अपने थैले में रखिए।
तुम्हें आपने कैसे कह दिया?
आप जैसे लोग बद्दुआ देते हैं, कभी प्रार्थना नहीं करते हैं।
नहीं नहीं, तो मुझे भी सुनिए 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 सुनिए,
रखिए अपने प्रार्थना को अपने पास, मैं काजू कतली भेजूंगा।
अरे सुनिए, आप यमराज हो गए क्या?
आप सुनिए मेरी बात, अब मेरी मेरी बात सुनिए। अब नहीं नहीं, आपने कहा ना कि आ, नहीं आप तो आप ही ने कहा ना कि मैं संबित पात्रा, आप ही ने तो शुरू में कहा डिबेट के, आप ही ने कहा, नहीं आप ही ने शुरू में कहा कि संबित पात्रा मेरा जान ले लेगा, आपने कहा, आपने कहा शुरू में।
आपने कैसे कह दिया कि आपका हृदय की पीड़ा हो रही है? आपने कैसे कह दिया हृदय की पीड़ा हो रही है? आप आप कह कह सकते हैं? आप यमराज हैं, आप यमराज हैं। आपने हमारे परिवार का एक व्यक्ति को आपने आपने उसके साथ नाइंसाफी की।
मैं इस
मैं आपके साथ डिबेट नहीं करना चाह रहा था आज। मैंने Amish Devgan को मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आगे से हमें संबित पात्रा, संबित पात्रा सुनो मेरी बात, डॉक्टर पात्रा सुन लो।
अरे सीबीआई की जांच करा लीजिए ना भैया, आप सीबीआई की जांच की मांग करिए उसके लिए। हाँ
अरे भैया आ, आपको यमराज है क्या जो आपसे मैं डरूंगा?
देखिए ये इनसे कुछ हो नहीं पाएगा तो यही सब डिबेट करेंगे।
लेकिन मैं आपसे मैं आपसे मैं आपसे बात नहीं करना चाह रहा, लेकिन मेरी बात तो सुनिए।
चलिए, तो आप ही ने कहा कि आप डरते हैं, ये मैंने थोड़ी कहा था।
आचार्य जी, आप तो आप तो इतने ज्ञानी हैं,
तो
अरे भाई मेरी बात तो
नियति को
मत करिए ना, आप चुप
सुनिए।
कौन टाल सकता
ये आपने
हो जाइए, आप मुझे
है, नियति को
बोला,
बोलने दीजिए,
कौन टाल सकता है?
ये आपने बोला,
फिर कुछ हो जाएगा तो बोलेंगे मैंने मार दिया।
जो हुआ वो बड़ा दुखद है, लेकिन
ये आपने बोला, ये आपने बोला,
अब अमीश भाई
नियति को कोई नहीं टाल
ये
मुझे बोलने
सकता।
आपने बोला।
दिया जाए, फिर कुछ हो जाएगा तो बोलेंगे
तो नियति को किसी
आपने कैसे कह
मैंने मार दिया इनको।
का बहाना बनाकर नहीं कहना चाहिए।
दिया कि आपको हृदय की पीड़ा हो रही है?
ना ना अमीश भाई, आप मुझे अपने समय पे बोलने दिया जाए, फिर कुछ हो जाएगा तो बोलेंगे मैंने मार दिया है।
Amish Devgan इन्होंने कैसे कह दिया कि हृदय की पीड़ा हो रही है? हैं?
अब ये मेरा समय है, अब मुझे बोलने दिया जाए। अब देखिए फिर कुछ हो जाएगा तो बोलेंगे मैंने मार दिया, डिजिटल मर्डर कर दिया मैंने।
हाँ बिल्कुल, आप यमराज के अवतार हैं, आप यमराज के
ये सब उचित बात नहीं है। अब
नहीं, ये
अवतार हैं, आप सबको
ठीक ठीक है भैया,
किसी को नहीं
मार सकते हैं,
मैं मैं अवतार हूं, आप
बोलना चाहिए।
आप सत्ता के अहंकार में चूर हैं, आप सबको मार सकते हैं, आप यमराज हैं।
ठीक है मैं अवतार हूं, आप मुझे बोलने दिया जाए प्लीज। देखिए प्लीज मुझे
नहीं, अभी
वाह,
बोलने दिया जाए, फिर बोलेंगे कि मैंने
तो
जब जब डिबेट में आया करिए ना डॉक्टर पात्रा, डॉक्टर पात्रा, संबित पात्रा, जब डिबेट में
मार दिया, ये उचित नहीं है। अब मैं यमराज हो गया। नहीं मैं चलिए भैया, हम सब यमराज हैं, आप आप भगवान हैं, अब भगवान जी मुझे बोलने दीजिए। हे भगवान मुझे अब बोलने दीजिए, कहाँ है आपके चरण, मैं चरण में पड़ जाता हूँ, अब मुझे बोलने दीजिए।
नहीं नहीं डॉक्टर पात्रा, आप कैसे कह रहे हैं कि मुझे कहेंगे मार दिया? नहीं, आप मारने का काम कर लिया क्या आपने?
अरे भगवान, अमीश, अम, तो आप ही तो आप ही ने तो डिबेट के शुरू में कहा कि यह संबित पात्रा से डिबेट नहीं करूंगा वरना आप मेरे को मार देंगे, आप ही ने कहा था भैया।
आपने तमाम पैनलिस्ट को मारने का ठेका ले लिया है। अरे आप ही ने कहा कि फिर मुझे मत कहना कि मार दिया।
अरे अमीश भाई इनको शांत करिए, नहीं तो फिर डिबेट के बाद बोलेंगे मैंने मार दिया।
संबित पात्रा, भाई डॉक्टर पात्रा आप ही ने कहा कि फिर मुझे मत कहना, ये तो आपने कहा।
अब अमीश भाई ये उचित बात नहीं है।
अच्छा, एक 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 करके एक
अमीश भाई देखो ये चिल्ला रहे हैं, मैं तो
वाह,
एक करके बोला जाए, जो भी आरोप है वो एक एक करके लगाया
शांति से, मैं बेचारा काजू
जब आप
जाए।
कतली खरीद के लाने वाला आदमी देखो मेरे पे क्या क्या बोल रहे हैं।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, संबित पात्रा, संबित पात्रा, संबित पात्रा, आपको मैं दस सेकंड पंद्रह सेकंड देता हूं, अपनी बात को
हाँ अब मैं, अब मुझे बोलने दिया जाए।
डॉक्टर पात्रा
कंप्लीट करिए। असीम वकार मेरे साथ जुड़ गए,
क्यों ये मुझे
आगे से जब
एक सेकंड,
दस सेकंड पंद्रह सेकंड क्यों देते हैं?
डिबेट में आप आए करें, नहीं नहीं,
एक सेकंड संबित, मैं आपके पास वापस आता हूं।
हाँ
आप जब डिबेट
असीम वकार
मुझे थोड़ा सा बोलने
में आए
मेरे साथ जुड़े हुए हैं। असीम
दीजिए।
करें।
वकार, मैं आपके पास आ रहा हूं, आपके पास आ रहा हूं। असीम वकार काफी देर से जुड़े हुए हैं। असीम वकार, कांग्रेस में जो ये कहानी हो रही है उस पर ओवैसी साहब ने बोला जो मेरे को कहते थे वो अब खुद साबित करना पड़ेगा, क्यों?
देखिए, बड़ी मजे की बात यह है कि गुलाम नबी आजाद साहब ने कई बार और तमाम कांग्रेस के लीडरों ने कई बार ये बात कही ओवैसी साहब के बारे में, एमआईएम के बारे में कि हम लोग बीजेपी के एजेंट हैं। और बड़ा फख्र महसूस करते थे और बड़ा तो हमारे लोगों के समाज में एक कहावत है कि अल्लाह की लाठी जब गिरती है तो ऐसे ही गिरती है, अल्लाह की लाठी में आवाज नहीं होती है और खुदा के घर देर है अंधेर नहीं है। तो आज पलट कर आ गया कि जिस पार्टी में है और जिस पार्टी की इलेक्शन के दौर में उन्होंने जिस पार्टी के लिए हम लोगों को बीजेपी का एजेंट कहा था, आज उसी पार्टी के सर्वश्रेष्ठ नेता जो सबसे बड़े नेता है, उन्होंने ही आज आपको कह दिया कि आप बीजेपी के एजेंट हैं।
आचार्य जी जवाब, ठीक है, आचार्य जी का जवाब सुन लेते हैं।
सर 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 पूरी बात हो जाने दीजिए, पूरी बात हो जाने दीजिए,
आचार्य जी जवाब। अब सिर्फ बीजेपी नहीं, आपसे देश की कई पार्टियां आप पर तंज कस रही हैं। ठीक है असीम वकार, मैं आपके पास दोबारा आऊंगा, एक बारी आचार्य प्रमोद कृष्णम को सुन लेते हैं।
पूरी बात, पूरी बात।
देखिए, पहली बात तो ये बात गलत है कि कांग्रेस पार्टी के किसी भी नेता ने ये कहा हो, खासतौर से राहुल गांधी जी की तरफ से ये बात स्पष्ट हो चुकी है, उनके ऑफिस की तरफ से भी, कि गुलाम नबी आजाद साहब को या कपिल सिब्बल जी को या किसी भी 23 लोगों को बीजेपी का एजेंट कहा हो। ये गलत बात है। असीम वकार साहब ऐसी गलत बयानी मत कीजिएगा।
तो अभी अंबिका सोनी ने क्या बोला, कुमारी शैलजा ने क्या बोला?
दूसरे, क्या बोला, क्या बोला,
अंबिका सोनी ने बोला गुलाम नबी आजाद आपको अध्यक्ष सोनिया गांधी की कृपा से आप बने और आप इस तरह की चिट्ठी लिख रहे हैं।
क्या बोला? तो बिल्कुल, तो बिल्कुल ठीक कहा, बिल्कुल सोनिया गांधी,
कुमारी और, और उन्होंने यह भी बोला कि इन सब पे कार्रवाई होनी चाहिए। कुमारी शैलजा ने बोला जिन्होंने मजे लिए सत्ता के वो आज चिट्ठी लिख रहे हैं।
सोनिया गांधी
जो असीम वकार कह रहे हैं उसमें गलत क्या है, जो ओवैसी ने बोला उसमें गलत क्या है?
नहीं तो क्या ये कहा कि वो भी नहीं, किसी ने ये कहा, किसी ने कहा कि बीजेपी के एजेंट हैं? किसी ने नहीं कहा। गुलाम नबी आजाद ने खुद कह दिया कि भाई ये किसी ने नहीं कहा, तो ये बात खत्म हो जाती है। आप इसमें क्यों हवा दे करके इसको भड़काना चाहते हैं इस बात को?
असीम वकार नहीं, मैं क्या भड़का रहा हूं जी, कांग्रेस ही सुबह से भड़क भड़काई का काम कर रही है। असीम वकार समित, मैं आपको मौका दूंगा।
अमीश भाई,
असीम वकार,
देखिए, एक कहा जाता है कि जहां थोड़ी सी चिंगारी होती है वहीं शोला भी निकलता है। तो ये तो सच्चाई है कि कहीं ना कहीं जब कपिल सिब्बल जैसे, गुलाम नबी आजाद जैसे लोगों ने इतना बड़ा रिएक्शन दे दिया, कपिल सिब्बल ने ट्वीट कर दिया और नाराजगी दिखा दी, गुलाम नबी आजाद साहब ने कहा कि अगर मैं बीजेपी का एजेंट साबित हो गया तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। तो ये तो सच्चाई है कि अब राहुल गांधी चाहे अपनी बात वापस ले, उल्टे खड़े होके ले, सीधे खड़े होके ले, ये तो सच्चाई है कि कहीं ना कहीं इसमें सच्चाई।
आचार्य प्रमोद कृष्णम जवाब, आचार्य जी जवाब, आचार्य जी जवाब, पंद्रह सेकंड में जवाब आचार्य जी।
देखिए, पहली बात तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि कपिल सिब्बल, गुलाम नबी आजाद, आनंद शर्मा ये ना बीजेपी के हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, आज भी कांग्रेस के अंदर हैं और कांग्रेस में अपनी बात को रखा है, राज्यसभा में नेता हैं और एक उपनेता हैं, तो ये बेकार की बहस नहीं करना चाहिए। तीसरी बात ये, असीम वकार साहब अपना जो निशाना साध रहे हैं वो बिल्कुल ठीक साध रहे हैं, वो बदला लेना चाहते हैं क्योंकि ओवैसी साहब के लिए कई बार ये बात कही गई है कि वो बीजेपी के एजेंट हैं, ये कांग्रेस के नेताओं की तरफ से कही गई थी, तो वो आज उसका बदला लेना चाहते हैं, लेकिन ये बदला लिया नहीं जाएगा, इस बात में दम नहीं है। ना तो राहुल गांधी जी ने यह कहा कि चिट्ठी लिखने वाले बीजेपी के एजेंट हैं और ना ही ना ही ना ही उन्होंने ये कहा है।
नहीं, पर बदला लेने का मौका तो आप ही दे रहे हैं। संबित संबित Sambit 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 quickly Sambit ten second rebuttal, ten second rebuttal.
हाँ देखिए, इन लोगों ने कल कहा था कि ऐसी कोई चिट्ठी नहीं है, आज कह रहे हैं कि चिट्ठी पर ही पूरी की पूरी CWC हुई है, तो देख लीजिए इनकी हकीकत क्या है। दूसरा ये कह रहे थे गांधी परिवार लालची थोड़ी है, कोई सत्ता के लालच नहीं है। अच्छा, ये सारे मदर टेरेसा बने हुए हैं गांधी परिवार, इनको कोई लालच नहीं है। याद है this morning I got up at night, उसके बाद वो बालकोनी में गए थे तो उनकी मां ने कहा था कि सत्ता जहर है, फिर भी घूंट पिए जा रहे हैं। ये सारा कुछ ड्रामा ये, ये क्यों चल रहा है? ये क्या धर्मार्थ के लिए चल रहा है? ये सारा जहर, सत्ता की जहर का जो ड्रामा चल रहा है, ये सत्ता के लिए चल रहा है और घोर लालची हैं। टैलेंट जीरो, लालच।
मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं। आप देख रहे हैं वेलकम बैक, आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय number one debate show Aar Paar. मैं सीधा रुख करता हूं संबित पात्रा का, लेकिन उससे पहले बड़ी खबर, इस समय गुलाम नबी आजाद के घर पे मनीष तिवारी पहुंचे हैं और साथ ही पहुंचे हैं कपिल सिब्बल, और उन्होंने संवाददाताओं से बात नहीं करी है, लेकिन इशारों में कुछ कहा है जो अभी तक क्लियर नहीं है। लेकिन एएनआई के हवाले से इस समय की बड़ी खबर है, मैं आपको बता दूं, गुलाम नबी आजाद के घर पहुंचे हैं कपिल सिब्बल और साथ में मनीष तिवारी, शशि थरूर भी है, यह भी अपडेट, शशि थरूर भी साथ है। संबित पात्रा, ये चिंगारी आपने भड़काई हुई है और आप तो यमराज भी हैं, आचार्य जी ने बोला।
<laughs> अमीश भाई, चाकी आचार्य जी स्वस्थ रहें, इसलिए ये चिंगारी वाला जो प्रश्न आपने पूछा है, मैं गीत के रूप में, गाने के रूप में आचार्य जी का मनोरंजन भी करता हूं और उन्हें खुश भी रखता हूं। सुनिए, चिंगारी कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए, सावन जो अगन लगाए उसे कौन बुझाए, हो उसे कौन बुझाए। पतझर जो बाग उजाड़े वो बाग बहार खिलाए, जो बाग बहार में उजड़े उसे कौन खिलाए, उसे कौन खिलाए। आचार्य जी, इस रात की सुबह नहीं है और कांग्रेस नामक बाग की बहार नहीं है। ये गलती मेरी नहीं है और मैं यमराज नहीं हूं, आप शुक्राचार्य हैं और शुक्राचार्य को हरदेव यमराज नजर आता था। ये मेरी गलती नहीं है, ये कांग्रेस की गलती है। आचार्य जी, आप प्रणाम स्वीकार करें मेरा।
जी आचार्य प्रमोद कृष्णम, ये अलग बैठक क्यों हो रही है? CWC की बैठक तो हो गई और चिंगारी का जवाब संबित पात्रा ने दिया।
देखिए, कांग्रेस पार्टी के अंदर जो चल रहा है, कांग्रेस पार्टी के अंदर अध्यक्ष भी आएगा, कांग्रेस पार्टी एक जिम्मेदार विपक्ष की भूमिका निभाएगी, कांग्रेस पार्टी 2024 में सरकार बनाएगी, इस नापाक सरकार को, इस अपवित्र सरकार को हटाएगी। और आज एक बात का रहस्य उद्घाटन हुआ है कि संबित पात्रा जी को भाजपा के प्रवक्ता के साथ साथ यमराज का भी दायित्व मिला।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। समय फिलहाल इतना ही है, आ, लेकिन कांग्रेस पार्टी ये सब कुछ करेगी। कांग्रेस अभी तक क्या जिम्मेदारी नहीं निभा रही थी? अभी तक कांग्रेस का अध्यक्ष जमीनी नहीं था। ये कांग्रेस के ही सवाल है, कांग्रेस के अंदरूनी सवाल है, जवाब कांग्रेस को देना है। और आज की बहस का निष्कर्ष यही है कि आप अपना घर नहीं संभाल सकते, देश संभालने की आप बात करते हैं। पहले अपना घर संभालिए और फिर देश की बात करिए। नमस्कार।